चुनाव के रिजल्ट आने के पहले और उसके बाद क्या होगा यह जानना बेहद अहम है। यह जानना बेहद अहम है कि आज शाम में जब यह क्लियर हो जाएगा कि मोकामा और गोपालगंज में कौन जीत गया और कौन हार गया, तो उसका राजनीतिक असर बिहार पर क्या पड़ेगा। चुनाव की गिनती शुरू हो चुकी है, पोस्टल बैलेट की गिनती भी शुरू हो चुकी है, लेकिन हम आपको सोचे कि पहले यह बताने से पहले कि कौन जीता और कौन हारा, आपको यह बता दें कि भाजपा, आरजेडी या फिर आप महागठबंधन कह लीजिए, किसका इज्जत आज उतर जाएगा, किसकी नाक आज कट जाएगी और कौन वो होगा जो जीत कर इस बात को साबित कर देगा कि बिहार के लोगों ने उनको चुन लिया है। बहरहाल देखिए, तेजस्वी यादव के इज्जत का सवाल इसीलिए है क्योंकि जो नया प्रयोग हुआ था नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के द्वारा, वो अगर इस बार चुनाव हार जाता है तो सीधा संदेश लोगों के बीच और देश में भी जाएगा कि नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने बिहार में जो प्रयोग करने का प्रयास किया वो प्रयास सफल नहीं हुआ। नीतीश कुमार पूरे देश में घूम घूम कर कह रहे हैं कि भाजपा को हटाने की मुहिम बिहार से शुरू हुई, लेकिन गोपालगंज और मोकामा का जो आज चुनाव हो रहा है, जिसकी आज गिनती हो रही है, वो आज ये डिसाइड कर देगा कि नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव कहां बिहार में स्टैंड करेंगे। बहरहाल इस वीडियो में इसी बात पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। गोपालगंज की बात से शुरुआत करते हैं। गोपालगंज में जो जीतेगा वो ये बता देगा कि देखिए यहां के किंग हम हैं। इसीलिए क्योंकि पिछले सत्रह सालों से गोपालगंज की सीट पर भाजपा का कब्जा रहा है। एग्जिट पोल की माने तो भाजपा आज शायद गोपालगंज सीट निकाल लेगी, लेकिन आरजेडी वालों ने भी कम मेहनत नहीं किया है। अब समझिए तेजस्वी यादव भाजपा या नीतीश कुमार में क्या क्या आज खेला होगा। अगर तेजस्वी यादव गोपालगंज की सीट को निकाल लेते हैं तो सीधा संदेश ये जाएगा कि तेजस्वी यादव को बिहार के लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया है। अगर भाजपा ये सीट निकाल लेती है तो सीधा संदेश ये जाएगा कि देखिए भले आप लोग कोई नया प्रयोग बिहार के राजनीति में कर लीजिए, लेकिन लोग वो सीट किसी और को देने के लिए तैयार नहीं है। मोकामा पर लौट जाते हैं। मोकामा पर छोटे सरकार का सीट रहा है। मोकामा को लेकर लोग कहते हैं कि देखिए वहां कोई पार्टी चुनाव नहीं लड़ती है, वहां अनंत सिंह चुनाव लड़ते हैं, और अगर आज वहां से अनंत सिंह जीत जाते हैं तो थोड़ी बहुत तेजस्वी को वाहवाही तो मिलेगी, लेकिन सोचिए कि अगर वहां भाजपा निकल जाए तो क्या होगा। इस वीडियो का विश्लेषण का मतलब ही यही है कि देखिए अगर उलट फेर कुछ भी होता है तब भाजपा और आरजेडी महागठबंधन इसलिए नहीं कह रहे हैं क्योंकि देखिए ये सीधा मुकाबला भाजपा और आरजेडी के बीच था। भाजपा के लोग चुनाव प्रचार कर रहे थे, तेजस्वी यादव अपने तरफ से बैटिंग अकेले कर रहे थे। तेजस्वी यादव गोपालगंज और मोकामा दो दो बार जाते हैं, और आज जब वोटों की गिनती हो रही है तो सबसे बड़ा सवाल यही है कि आखिर जो चुनाव जीतेगा वो कैसा अपने आप को महसूस करवाएगा और जो चुनाव हारेगा उसकी कितनी किरकिरी होगी। तेजस्वी यादव बत्तीस साल के वो लड़के जो गोपालगंज में जाकर ये कहते हैं कि बत्तीस साल का लड़का अकेले भाजपाइयों को पानी पिला दिया है, और उसके बाद भाजपा के वो सारे बड़े मंत्री, बड़े चेहरे जो गोपालगंज से लेकर मोकामा तक नाप चुके थे, इस बात के प्रयास में कि कैसे भी आरजेडी को सबक सिखाना है।
वोटों की गिनती जो हो रही है दो तीन बजे के आसपास तक मालूम चल जाएगा कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि लोग जो मैसेज का इंतजार कर रहे हैं या, या पॉलिटिकल पार्टियां जिस मैसेज का इंतजार कर रही हैं, वो मैसेज कैसा जाता है। क्या तेजस्वी यादव अपने आप को यह साबित कर पाते हैं कि हम नीतीश कुमार के साथ मिलकर बिहार को अब विकल्प दे चुके हैं जहां भाजपाइयों का नामो निशान नहीं है, या फिर भाजपा लोगों तक ये संदेश पहुंचा देती है, या आरजेडी के दस सर्कुलर रोड में संदेश चला जाता है कि देखो भाई आप कुछ भी कर लीजिए, भाजपा का कोई भी काडर वोट नहीं छीन सकता है। काडर वोट इसीलिए क्योंकि गोपालगंज में काडर वोट वाला सीन है। सत्रह साल से सुभाष सिंह जी थे विधायक, अब उनकी पत्नी लड़ रही हैं और अगर आरजेडी मोकामा में भी सीट निकाल लेती है तो तेजस्वी यादव को हल्की सी ही वाहवाही इसलिए मिलेगी क्योंकि वहां पर लेकर लोग का एक मंशा बना हुआ है, दिमाग माइंडसेट है कि देखिए वहां पर छोटे सरकार चुनाव लड़ रहे हैं, ना कि कोई पार्टी। बाकी शाम तक जब क्लियर हो जाएगा तब मालूम चलेगा कि लोगों ने तेजस्वी यादव को एक्सेप्ट किया है या फिर भाजपा को एक्सेप्ट कर लिया है। लगातार हम आपको अपडेट करते रहेंगे, आप जनता जंक्शन देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।